हेलो NDA एस्पिरेंट, बच्चा जब NDA Exam की प्रिपरेशन करने की सोचता है तो उसके माइंड में बस एक ही थॉट होता है कि सर उसे बस किसी भी कीमत पर NDA Exam क्रैक करना है। इसके अलावा उसके माइंड में और कोई अदर थॉट्स आता ही नहीं है, क्योंकि नेशनल डिफेंस एकेडमी का विजन एक अलग तरह का डेडिकेशन, जज्बा, पैशन और जुनूनियत आप में पैदा करता है। जब वो प्रिपरेशन शुरू करता है तो फिर शुरू होती है ढेर सारी कंफ्यूजन। आखिर सर NDA की प्रिपरेशन हम कहाँ से करें, किस Coaching से करें, किस एकेडमी से करें? मुझे लगता है ये लाखों लाख NDA एस्पिरेंट का क्वेश्चन होता है कि आखिर सर हम प्रिपरेशन कहाँ से करें। अगर आज NDA Exam में हम सिलेक्शन रेशियो को देखें तो एग्जैक्टली वन परसेंट का ग्राफ निकल के आता है, जहां 99% कैंडिडेट हैं जो रिजेक्ट हो जाते हैं। क्या ऐसा है कि वो बच्चे पढ़ते नहीं हैं, वो बच्चे पढ़ने में वीक होते हैं जो 99% बच्चे सफल ही नहीं हो पा रहे हैं? Day by day cut off हमारे सामने लोवेस्ट आती जा रही है। दैट मीन 900 के स्कोर में अगर आप कट ऑफ उठा के देखते हैं तो 301 मार्क्स की कट ऑफ गई, बट उसके बावजूद बच्चा उस चीज़ को मीटअप नहीं कर पा रहा है। अगर ज़्यादातर कैंडिडेट जो रिजेक्ट हो रहे हैं तो इसके पीछे हम केवल बच्चे को दोषी नहीं ठहरा सकते। उसके अंदर तो NDA की तैयारी को लेकर अलग ही जज्बा है, एक अलग ही जुनून है और वो नेशनल डिफेंस एकेडमी का हिस्सा बनना चाहता है। बट कहीं ना कहीं गलती होती है उस Coaching Institute की, उस गाइडेंस की, उस एकेडमी से, जहां पर उसको उस लेवल की स्टडीज़ नहीं मिलती है जो एग्जैक्टली चाहिए होती है। सच तो ये है कि NDA का एग्जाम ट्वेल्थ लेवल पे कंडक्ट होता है। हाँ, ये एग्जाम ऑब्वियसली ट्वेल्थ लेवल पे तो होता है, बट ये भी जानना बहुत ज़रूरी है टेन प्लस टू लेवल पे इकलौता एग्जाम है जिसको यूपीएससी कंडक्ट करती है। इसके बाद सिंपली सारे एग्जाम ग्रेजुएट लेवल के हैं जो यूपीएससी कंडक्ट करती है। तो कहीं ना कहीं एग्जाम का स्टैंडर्ड तो अच्छा है, इस बात से हम थोड़ा भी डिनाई नहीं कर सकते। बच्चा ट्वेल्थ पढ़ करके जैसे आता है, दो तरह के क्राउड हैं देश के अंदर। एक ऐसे जिनके इलेवन ट्वेल्थ की जो Education है वो अच्छी हुई है, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी हैं जिनकी इलेवन ट्वेल्थ की Education अच्छी नहीं हुई है, जैसे गाँव दूर दराज जगह पे बच्चे हैं जहां एक अच्छे एकेडमिक स्टैंडर्ड्स नहीं मिल पाए उन्हें। वहीं बहुत सारे बच्चे हैं जिनकी अच्छी स्कूलिंग रही और बहुत सारे ऐसे बच्चे भी हैं जो NDA फाउंडेशन प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं और एग्जैक्टली इलेवन ट्वेल्थ में अच्छे बोर्ड भी कवर करते हैं और साथ ही NDA के लेवल पे अपने आप को बेहतर ढंग से तैयार करते हैं। यहाँ पे ज़रूरी होती है कि हर कैटेगरी ऑफ क्राउड जो है, जो बच्चा हमारा आम बच्चा आ रहा है जो इलेवन ट्वेल्थ सीरियसली नहीं पढ़ा है, उसके प्रति भी उतनी ही जिम्मेदारी बनती है इंस्टीट्यूशन की। जो बच्चा इलेवन ट्वेल्थ में बोर्ड पे तो अच्छी पकड़ रखा है लेकिन यूपीएससी का टच उसके अंदर नहीं है, तो उसके प्रति भी एक जिम्मेदारी बनती है। और तीसरी कैटेगरी है जो इलेवन ट्वेल्थ फाउंडेशन प्रोग्राम से आता है, उसका एक अलग लेवल का फाउंडेशन बिल्ड होता है, बिकॉज वो बोर्ड के साथ साथ NDA लेवल भी अप्रोच कर रहा होता है। अब तीनों क्राउड्स अलग तरह के हैं और अगर इनकी सही ढंग से ट्रीटमेंट अलग-अलग नहीं की गई और इन पे बारीकी के साथ ध्यान नहीं दिया जाएगा तो अल्टीमेट वही होगा कि वही बच्चा जो सफल होगा जो एग्जैक्टली सफल होने योग्य है। बट यहाँ हर बच्चा सपना देख रहा है, तो बहुत ज़रूरी है कि बच्चे को एकेडमिकली उसके स्टैंडर्ड, उसके Education लेवल के आधार पर उसको अपलिफ्ट किया जाए। और जहां Education को अपलिफ्ट करने की ज़रूरत है उतनी ही ज़रूरत उसकी पर्सनैलिटी में भी ग्रूम करने की है, क्योंकि जैसा आपको पता है कि NDA में जितना मायने आपके Written Exam में आपकी सफलता रखती है, आपका स्कोर इंपॉर्टेंट होता है, उतना ही मायने आपकी पर्सनैलिटी का भी है, क्योंकि एसएसबी इंटरव्यू के अंदर सेकंड फेज में आपकी पर्सनैलिटी को टेस्ट किया जाता है। इसलिए अब आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप एक ऐसे संस्थान को चुनें जहां आपको आपके लेवल के एकेडमिक एक्सीलेंस मिले। दैट मीन आप जिस लेवल पे हैं उस लेवल से आपको तैयारी कराई जाए NDA की, वो भी ज़रूरी है। और दूसरा, आपकी पर्सनैलिटी भी, भी इक्वल काम किया जाए एसएसबी के दृष्टिकोण से, जिससे आप दोनों ही पहलू पे बेहतर कर पाएँ। हाँ, ये सच है, NDA Exam की जब आप तैयारी करते हैं, ये सच है कि कोई Coaching Institute, कोई एकेडमी ये नहीं गारंटी दे सकता है कि मैं आपको NDA क्रैक करा दूंगा। ये गारंटी बेटा आप स्वयं से देते हैं, बट इस गारंटी को जब आप स्वयं से देते हैं ना, तो इसमें आपका इकलौता योगदान नहीं होता है, कहीं ना कहीं इंस्टीट्यूशन का भी कमिटमेंट आपके प्रति होता है, जिम्मेदारी होती है, जिस कमिटमेंट, जिम्मेदारी और बेहतर गाइडेंस के आधार पे आप स्वयं को कमिटमेंट दे पाते हैं कि sir this time I will crack the NDA examination. तो इसलिए अगर वाकई में इस बार सपना है बेटा सीरियसली NDA Exam में बेहतर करने का, फाइनली नेशनल Defense एकेडमी का हिस्सा बनने का, और आप सोच रहे हैं एक बेहतर प्रिपरेशन के लिए, तो बिल्कुल आपको एक ऐसे इंस्टीट्यूट को चुनना चाहिए जहां पर दोनों ही प्रॉस्पेक्ट से आपको बेस्ट गाइडेंस मिले, चाहे वो रिटन एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन का लेवल हो या फिर एसएसबी का गाइडेंस। और मैं बड़े गर्व से कहना चाहता हूं देश के सभी NDA Aspirants से, चाहे वो बच्चा टेंथ के बाद NDA की तैयारी के लिए सोच रहा है, इलेवन ट्वेल्थ फाउंडेशन प्रोग्राम के माध्यम से, बच्चा ट्वेल्थ के बाद NDA की तैयारी सोच रहा है, बच्चा इलेवंथ के बाद वन ईयर बोर्ड और NDA की तैयारी के विषय में सोच रहा है। मैं बहुत गर्व से कहना चाहता हूं कि पिछले सत्रह सालों से Major Kalshi Classes ने एक बेहतरीन लेगेसी मेंटेन की है। One of the best teacher team हमारी है जो आपको ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पर बेहतर ढंग से तैयार कर रही है। जहां बच्चे हमारे पास टेंथ के बाद टू ईयर फाउंडेशन प्रोग्राम के लिए आते हैं, जहां वो बोर्ड के साथ साथ NDA की तैयारी, जहां बच्चे इलेवेंथ एग्जाम देने के बाद हमारे यहाँ one year board plus NDA की तैयारी के लिए आते हैं और ट्वेल्थ के बाद बच्चे NDA की टारगेट तैयारी के लिए आते हैं। Major Kalshi Classes हमेशा से NDA के one of the best educator provide करता है NDA Exam Preparation के लिए। साथ ही साथ बेहतरीन मटेरियल्स, कहते हैं किसी भी बेहतर जंग को एक अच्छे औजार से जीता जा सकता है और उसमें मटेरियल्स बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। और गर्व की बात यह है कि Major Kalshi Classes की one of the best publication team आपको बेहतरीन आपके एग्जाम के स्टैंडर्ड के हिसाब से मटेरियल प्रोवाइड करती है। प्रॉपर हम डाउट क्लियरिंग सेशन देते हैं जहां वन टू वन टीचर आपकी इंडिविजुअल समस्या को सुनता है, क्योंकि कोई भी बेटा प्रॉब्लम तब तक प्रॉब्लम है जब तक उसका सोल्यूशन आपको ना दिया जाए। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपको एक पर्सनल केयर और अटेंशन की ज़रूरत है जो आपको Major Kalshi परिवार में मिलेगा। डेली असाइनमेंट होंगे, यूनिट टेस्ट होंगे और time to time mock test होंगे, जिसके माध्यम से हम आपकी पर्सनैलिटी को एसेस करेंगे। और ये सारी फैसिलिटी हम आपको दोनों ही प्लेटफॉर्म, अगर आप हमारे ऑफलाइन प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं द बेस्ट, वहाँ पे वही सारी फैसिलिटीज़ आपको, और साथ साथ ऑनलाइन क्लासेस में भी आपको वो सारी चीज़ें हम प्रोवाइड करते हैं। डेली आपकी जो है फिजिकल ट्रेनिंग सेशन अगर आप ऑफलाइन का हिस्सा बनते हैं, हॉस्टल फैसिलिटी बेहतरीन, घर जैसा माहौल, आपको प्री मेडिकल इकलौता संस्थान Major Kalshi Classes है बेटा देश के अंदर जो आपको मेडिकल फैसिलिटी, फिजिकल फैसिलिटी भी उसके साथ ऐड ऑन करता है, जो कि आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी के निखार में बहुत ज़रूरी है। और फाइनल सफलता के लिए मेडिकल का एक बहुत बड़ा महत्व है और वो देश में केवल Major Kalshi Classes में आपको मिलता है। फाइनली मैं यही कहना चाहूँगा कि सत्रह सालों से NDA में हमने बेस्ट रिजल्ट दिया है और हमेशा अपने आप को बेस्ट प्रूव किया है one of the best teacher team के माध्यम से। तो अब सिलेक्शन लेने की बारी आपकी है, ये निर्णय अब आपको लेना है कि आपको कौन सा संस्थान चुनना है। बट एक डाउट मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि सत्रह वर्षों से हमने बेस्ट रिजल्ट हमेशा दिए हैं। हम बच्चों के प्रति सिंसियर हैं, हर तरह के क्राउड के लेवल को हम समझते हैं। जो हमारे आम कमज़ोर बच्चे हैं यूपी के, बिहार के, एमपी बोर्ड के, हिंदी माध्यम से आए हैं, उन्हें भी अब घबराने की ज़रूरत नहीं है बेटा। हम उस लेवल पे मेहनत करते हैं जो आपको सच्चाई के साथ उस लेवल पे ले जाएंगे। और जो बच्चे बेहतरीन Education बैकग्राउंड से आए उन्हें भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको वो टच यूपीएससी का मिलेगा, वो स्टैंडर्ड मिलेगा जो आपकी सफलता का बड़ा कारण बनेगा। तो बस अब इंतज़ार नहीं होना चाहिए। ऑफलाइन ऑनलाइन जो भी आपका डिसीजन है, चाहे वो अप्रैल अटैम्प्ट है चाहे आपका सितंबर अटैम्प्ट है, बस MKC के साथ एक ही कमिटमेंट है कि आप हमारे साथ जुड़ते हैं तो हम आपको sure shot National Defence Academy का हिस्सा बनाएंगे। तो बिना देरी के उठाइए फ़ोन, प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है, लिमिटेड सीट्स हैं। कॉल करें nine six nine six double three double zero double three पर या ऑनलाइन प्रोसेस के लिए डाउनलोड करें हमारा MKC learning app. दोनों ही माध्यम से आप एक बेस्ट गाइडेंस के साथ बेस्ट सफलता पाएंगे। नेक्स्ट, आपका अपना क्या ओपिनियन है, क्या सोच रहे हैं और NDA की तैयारी आपकी कैसी चल रही है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Wish you all good luck. जय हिंद, जय भारत।